गढ़रत्न नरेंद्र सिंह नेगी का एक बेहद चर्चित गीत है, बीरू भड़ू को देस बावन गढ़ू को देस। आज की कहानी शुरू करें उससे पहले इस गीत की कुछ पंक्तियां सुनिए।
जुग जुग तक रालु याद सुमड़ी कुपंथ दादा, जीतू बगडवाल पुरिया नैथानी वीर गाथा। बीरू भड़ू को देश बावन गढ़ू को देश, बीरू भड़ू को देश बावन गढ़ू को देश।
अभी जो सुमधुर गीत आपने सुना उसमें पुरिया नैथानी की वीर गाथा का भी जिक्र आया। वही पुरिया नैथानी जिन्हें इतिहास में गढ़वाल का चाणक्य भी कहा गया और पहाड़ का नाना फडनवीस भी। गढ़वाल का इतिहास टटोलने वाले तो यहाँ तक कहते हैं कि अगर पुरिया नैथानी न होते तो शायद पंवार वंशी राजाओं का इतिहास वक्त के बहुत पहले सिमट चुका होता। नमस्कार, मैं हूं प्रगति और आप देख रहे हैं बारामासा का विशेष कार्यक्रम empire. पौड़ी जिले में नैथाना नाम का एक ऐतिहासिक गांव है। अदवानी के घने जंगल और नया नदी की अविकल धारा के बीच बसा ये गांव ऐतिहासिक इसलिए है क्योंकि इसी गांव में 22 अगस्त 1648 के दिन वीर पुरिया नैथानी का जन्म हुआ। वैसे तो उनका पूरा नाम पूरनमल नैथानी था, लेकिन बचपन में सभी उन्हें प्यार से पुरिया कहते थे। आगे चलकर भी वो वीर पुरिया के नाम से ही विख्यात हुए। पुरिया के जन्म के वक्त उनके पिता गेंदामल की उम्र काफ़ी हो चुकी थी। बड़ी उम्र में संतान होने के चलते गेंदामल बहुत प्रसन्न थे और पुरिया के भविष्य को लेकर बेहद उत्साहित भी। उन्होंने जब ज्योतिषियों से पुरिया के भविष्य की गणना करवाई तो सभी ने इस बालक को विलक्षण बताया। ज्योतिषियों का कहना था कि पुरिया न सिर्फ बेहद होनहार होगा बल्कि वो एक महान व्यक्तित्व वाला विजयी योद्धा बनेगा। ये उस दौर की बात है जब गढ़वाल की राजधानी श्रीनगर हुआ करती थी। महाराज पृथ्वी शाह के दरबार में तब शंकर डोबाल नाम के एक दीवान थे जो ज्योतिष शास्त्र में भी पारंगत थे। गेंदामल का उनसे परिचय था तो उन्होंने पुरिया की जन्मपत्री उन्हें भी दिखाई। शंकर डोबाल ने भी अन्य ज्योतिषियों की तरह पुरिया के असाधारण भविष्य की बात दोहराई। साथ ही उन्होंने गेंदामल से ये भी मांग की कि वो पुरिया को उन्हें गोद दे दे।
इतिहासकार भक्त दर्शन अपनी किताब में लिखते हैं, जन्मपत्री को देखकर ज्योतिष में पारंगत श्री डोभाल मंत्री को इस बालक की भावी महानता का आभास मिल चुका था। वो पुत्रहीन थे। एक दिन दौरे में नैथाना की तरफ गए और श्री गेंदामल से प्रार्थना की कि वो उन्हें इस बालक को गोद लेने दे। लेकिन ये क्यों मानने लगे थे? आखिर उन्होंने प्रस्ताव रखा कि इस बालक को वो अपनी भावी कन्या ब्याह देंगे। ये बात इन्होंने स्वीकार कर ली और उस दिन से श्री डोभाल मंत्री नियमित रूप से मासिक सहायता भेजने लगे और बालक का पालन पोषण भली भांति होने लगा। पुरिया जब 7 साल के हुए तो शंकर डोभाल उन्हें पढ़ाई के लिए श्रीनगर ले गए। उस दौर में पढ़ाई लिखाई सिर्फ राजा और उच्च कुल के बच्चों के लिए होती थी, लेकिन शंकर डोभाल का महाराज पर अच्छा प्रभाव था तो उन्होंने पुरिया की शिक्षा दीक्षा का प्रबंध राजकुमारों के साथ राजकीय पाठशाला में करवाया। देश में मुगलों का शासन था, इसलिए हिंदी और संस्कृत के साथ ही अरबी और फारसी भाषा की पढ़ाई की जाने लगी थी। भाषा की पढ़ाई के साथ साथ घुड़सवारी और शस्त्र संचालन भी पुरिया ने सीखा। 6 शास्त्र, 18 पुराण और यंत्र मंत्रों में दक्षता लेते हुए पुरिया कुछ ही सालों में एक अच्छे विद्वान हो गए। सिर्फ 17 साल की उम्र में ही पुरिया को राज दरबार में नियुक्त कर लिया गया था। इसके पीछे भी एक दिलचस्प कहानी है। उस दौर में हर साल बैलों की एक नुमाइश हुआ करती थी। इसमें जवान बैलों को शराब पिलाकर आपस में लड़वाया जाता था। दूर दूर से लोग इस नुमाइश को देखने आते थे। उस दिन भी कुछ ऐसी ही नुमाइश हो रही थी और महाराज मेदनी शाह इसे देखने पहुंचे। तभी अचानक एक बैल बिदक कर भीड़ में जा घुसा। ये बैल राजा की तरफ बढ़कर उन पर हमला करने ही वाला था कि तभी पुरिया ने उसे पकड़कर काबू कर लिया और जंजीर से बांध दिया। महाराज पुरिया के इस साहस से बेहद खुश हुए और उन्हें अपने दरबार में शामिल कर लिया। इसके अगले ही साल उनकी शादी शंकर डोभाल की बेटी से हो गई। पुरिया भी एक बेहतरीन घुड़सवार और शाही अस्तबल के प्रधान बन चुके थे। उनके नेतृत्व में शाही घोड़ों को नए नए करतब सिखाए जाने लगे थे और विषम परिस्थितियों के लिए तैयार किया जाने लगा। आखिरकार शाही प्रदर्शनियों में इन घोड़ों का प्रदर्शन राज्य की नाक का सवाल हुआ करता था। ऐसा ही एक प्रदर्शन साल 1667 में गढ़वाल राज्य की नाक का सवाल बना। श्रीनगर में घुड़सवारी का एक बड़ा आयोजन हुआ, जिसमें कई राजाओं के साथ ही दिल्ली दरबार के राजदूत को भी विशेष निमंत्रण दिया गया था। गढ़वाली घुड़सवारों का प्रदर्शन देख राजदूत दंग रह गया था, लेकिन उसने राजा मेदनी शाह का उपहास बनाने के उद्देश्य से कहा, महाराज, हमारे यहाँ के घोड़े तो ऊंचाई तक लांग जाते हैं, क्या आपका कोई घुड़सवार उस सामने वाली छोटी हवेली के ऊपर घोड़ा कुदाकर पार हो सकता है? इस घटना के बारे में भक्त दर्शन अपनी किताब में लिखते हैं कि राजदूत की बात सुनकर महाराज असंभव कहने ही वाले थे कि पुरिया नैथानी आगे बढ़कर आए और पूरी नम्रता व दृढ़ता के साथ बोले, महाराज, अश्व सवारी के फौजदार के लिए तो एक साधारण सी बात है। इसके बाद पुरिया महाराज के प्रिय घोड़े श्याम कल्याण पर सवार हुए और उसे मैदान में दौड़ाते हुए एक ऊंची छलांग लगाकर महल की ऊंचाई को पार कर गए।
भक्त दर्शन लिखते हैं, चारों तरफ हजारों लोगों का समूह उमड़ पड़ा और सब तरफ इनकी सराहना होने लगी। स्वयं दिल्ली के राजदूत ने कहा कि महाराज श्री पुरिया गढ़वाल ही नहीं, हमारे चक्रवर्ती मुगल सम्राट के लिए भी अभिमान की वस्तु है। धन्य है गढ़ देश जिसने ऐसा वीर पैदा किया। घुड़सवारी के इस अद्भुत करतब के बाद महाराज ने तत्काल ही पुरिया को अपनी घुड़सवार सेना का सेनापति नियुक्त कर लिया। पुरिया नैथानी का असल राजनीतिक जीवन अब शुरू हो रहा था, लेकिन इसी बीच उनके जीवन में एक बेहद दुखद घटना घटी। उनकी पत्नी की एक बीमारी के चलते मौत हो गई। उनके ससुर शंकर डोभाल ने पुरिया को ये प्रस्ताव दिया कि वो उनके ही परिवार की किसी अन्य लड़की से शादी कर ले, लेकिन पुरिया ने प्रस्ताव ठुकरा दिया। हालांकि आगे चलकर उन्होंने दूसरी शादी भी की और ये मौका तब आया जब पुरिया अपनी पहली दिल्ली यात्रा पर गए। मुगल बादशाह औरंगजेब की बहन रोशन आरा की शादी का विशेष निमंत्रण गढ़ राज्य को मिला था। महाराज मेदनी शाह ने पुरिया नैथानी को गढ़वाल के प्रतिनिधि के तौर पर दिल्ली जाने को कहा। पुरिया जब दिल्ली के लिए रवाना हुए तो श्रीनगर और पौड़ी के बीच में धनपुर पाखा में उनकी मुलाकात चंदोला परिवार की एक लड़की से हुई। दोनों ने एक दूसरे को पहली ही नज़र में पसंद किया और शादी करने का संकल्प लिया। पुरिया जब दिल्ली से वापस लौटे तो विधि पूर्वक दोनों की शादी हुई। पुरिया नैथानी की ये पहली दिल्ली यात्रा गढ़वाल राज्य के लिए भी बेहद अहम रही। दरअसल उस दौरान कोटद्वार भाबर की कुछ जमीन पर सैयद मुसलमान ने कब्जा कर लिया था। पुरिया जब दिल्ली दरबार में पहुंचे तो उन्होंने अपनी मजबूत दलीलों के साथ इस जमीन को छुड़वाया और इस पर गढ़वाल का अधिकार माना गया। इस घटना का उल्लेख एक ताम्रपत्र में भी मिलता है जो आज भी टिहरी राज्य संग्रहालय में सुरक्षित है। पुरिया नैथानी की सूझबूझ से खुश होकर तब गढ़वाल के महाराज ने उसे 2000 बीघा जमीन इनाम में दे दी। पुरिया नैथानी की दूसरी दिल्ली यात्रा साल 1680 में हुई। औरंगजेब ने उन दिनों पूरे देश में हिंदुओं पर जजिया कर लगा दिया था। गढ़वाल क्योंकि ज़्यादा संपन्न नहीं था तो इस राज्य के लिए कर चुकाना बहुत भारी पड़ रहा था। जनता से टैक्स के रूप में अतिरिक्त अनाज लेकर दिल्ली भेजा जाने लगा था और इससे गढ़वाल के आर्थिक हालात और भी बिगड़ रहे थे। ऐसे में कूटनीतिक पुरिया नैथानी को एक बार फिर से दिल्ली भेजा गया। वहां एक दिलचस्प वाकया हुआ जिसके बाद औरंगजेब ने गढ़वाल रियासत को जजिया कर से मुक्त कर दिया। इतिहासकार भक्त दर्शन लिखते हैं कि पुरिया नैथानी ने मुगल सम्राट को गढ़वाल के भूगोल और वहां की गरीबी के बारे में विस्तार से बताया। उसी शाम एक शाही भोज का आयोजन किया गया था। दरबार में पहुंचे तमाम हिंदू राजा और राजदूतों को सोने चांदी के बर्तनों में खाना परोसा गया। पुरिया जब खाना खाकर उठे तो उन्होंने अपने सामने वाले सोने चांदी के बर्तन फेंक दिए। औरंगजेब को जब इसकी खबर मिली तो उसने पुरिया को तलब किया और इस नाफरमानी की वजह पूछी। पुरिया ने जवाब दिया कि हमारा मुल्क बहुत पवित्र है, इसलिए वहाँ लोग जिन बर्तनों में एक बार भोजन कर ले उनमें दोबारा भोजन नहीं करते और उन्हें फेंक देते हैं।
ये जवाब सुनकर औरंगजेब गुस्से से तमतमा उठा। उसने पुरिया नैथानी को बंधक बनाने का आदेश देते हुए कहा कि तुम तो बता रहे थे कि तुम्हारा मुल्क बहुत गरीब है, फिर ये कैसे मुमकिन है कि वहाँ लोग जिन बर्तनों में एक बार खाना खा ले उन्हें दोबारा कभी इस्तेमाल ना करे। तुम लोगों के पास बहुत धन दौलत है, तभी ऐसा करते हो। पुरिया नैथानी ने बड़े सहज भाव से जवाब देते हुए कहा, सम्राट, हमारे गढ़वाल में सालू और मालू दो ठठेरे हैं जो हर रोज़ नए बर्तन बना देते हैं, इसलिए बर्तनों की हमारे यहाँ कोई कमी नहीं होती। इस पर औरंगज़ेब और भी ज़्यादा हैरान हुआ और उसने पूछा कि ये कैसे मुमकिन है कि दो ठठेरे पूरे राज्य के लिए हर रोज़ नए बर्तन बना देते हैं। पुरिया नैथानी ने तब जवाब दिया कि भगवान ने हमें मालू के पेड़ दिए हैं, उसी के पत्तों को सीकों से जोड़कर हम लोग बर्तन बना लेते हैं। ये पत्ते और सीके ही हमारे मालू और सालू ठठेरे हैं। पुरिया की इस हाजिर जवाबी से पूरा दरबार खुश हुआ। औरंगजेब ने न सिर्फ इसके बाद गढ़वाल को जजिया कर से छूट दी, बल्कि पुरिया को इनाम देने की भी घोषणा की। अगले दिन विशेष दरबार लगा और श्रीनगरीय जुन्नादार यानी जनेऊ वाले ब्राह्मण को विशेष पुरस्कार देते हुए विदा किया गया। पुरिया के असाधारण राजनीतिक कौशल का परिचय तब भी मिलता है जब साल 1709 में कुमाऊं के राजा जगत चंद ने एक विशाल सेना लेकर अचानक से गढ़वाल पर आक्रमण कर दिया। इस वक्त तक महाराज मेदनी शाह का देहांत हो चुका था और उनके बेटे फतेह शाह राजा बन चुके थे। कुमाऊं से अचानक हुए इस आक्रमण के लिए गढ़वाल की सेना तैयार नहीं थी। राजा जगत सिंह की सेना आगे बढ़ते हुए राजधानी श्रीनगर तक पहुंच चुकी थी। ऐसे में पुरिया ने राजशाही को बचाने के लिए महाराज फतेह शाह को वहां से तुरंत देहरादून रवाना किया। क्योंकि कुमाऊं की सेना बहुत विशाल थी, इसलिए उस समय उससे लड़ पाना और जीत पाना बहुत मुश्किल था। ऐसे में पुरिया नैथानी ने कूटनीति से काम लिया। उन्होंने राजा जगत सिंह की सेना का विरोध नहीं किया, बल्कि उनका अतिथि सत्कार किया। कुमाऊं नरेश जगत चंद पुरिया से इतना प्रभावित हुए कि उन्होंने पुरिया को ब्राह्मण मानकर श्रीनगर दान में दे दिया और वहां से वापस चले गए। इतिहासकार पंडित रुद्रदत्त पंत इस बारे में लिखते हैं, राजा जगत चंद का ये संकल्प बड़ा विस्मयकारी था। वस्तुतः ये पुरिया जी के व्यक्तित्व और वाणी का ही प्रभाव था कि राजा जगत सिंह श्रीनगर को बिना नुकसान पहुंचाए और बिना हिंसा किए ही अपने राज्य की तरफ लौट गया। जगत चंद के वापस लौटते ही पुरिया ने महाराज फतेह शाह को वापस बुला लिया। पुरिया की इस कूटनीतिक चाल से न सिर्फ श्रीनगर की रक्षा हुई, बल्कि कुमाऊं के सीमावर्ती गांवों को भी गढ़वाल में शामिल कर लिया गया। इतिहास में गढ़ राज्य की एक और महत्वपूर्ण घटना दर्ज है। साल था 1715। राजा फतेह शाह की मृत्यु के बाद उनके बेटे दलीप शाह गद्दी पर बैठे थे, लेकिन 9 महीने के अंदर उनकी भी मृत्यु हो गई। दलीप शाह की मौत के समय उनका कोई उत्तराधिकारी नहीं था, लेकिन उनकी पत्नी गर्भवती थी।
ऐसे में मंत्रियों के बीच गंभीर मतभेद होने लगे और गृह युद्ध जैसी स्थिति पड़ी। जब पुरिया नैथानी ने सभी के बीच समझौता करवाया और तय किया कि राज्य अधिकारी का जन्म होने तक दिलीप शाह के छोटे भाई उपेंद्र शाह राजकार्य चलाएंगे। आगे चलकर अगर रानी को बेटा हुआ तो उसका राज तिलक किया जाएगा और अगर बेटी हुई तो उपेंद्र शाह ही राज्य करते रहेंगे। करीब 8 महीने बाद रानी ने एक बेटे को जन्म दिया, जिसका उसी वक्त राज तिलक कर दिया गया। इस तरह से नवजात प्रदीप शाह नए राजा बने। लेकिन इस पूरे घटनाक्रम के दौरान दरबारियों में आपसी मनमुटाव बेहद बढ़ चुके थे। कुछ दरबारी तो यहाँ तक योजना बना चुके थे कि नवजात राजा की हत्या करके राज्य हासिल कर लिया जाए। पुरिया नैथानी ने तब नवजात प्रदीप शाह को सबसे बचाकर अपने गांव नैथाना भेज दिया। उसने लंबे समय तक राजकुमार प्रदीप को वहीं सुरक्षित रखा और खतरा होने पर कई बार उन्हें रानीगढ़ या अदवानी के जंगल में भी छिपाए रखा। राज्य को हथियाने का सपना देखने वालों में 5 कठैत भाई सबसे प्रमुख थे। उन्होंने मंत्री शंकर डोभाल की भी हत्या कर दी और वो राजकुमार के साथ ही पुरिया नैथानी की भी हत्या की योजना बना रहे थे। लेकिन पुरिया नैथानी ने न सिर्फ राजकुमार को वर्षों तक इनसे छिपाए रखा, बल्कि अपनी सूझबूझ से कठैत भाइयों में ही आपसी फूट पैदा करवा दी, जिसके चलते वो आपस में ही लड़कर मारे गए। इस घटना के बाद पुरिया अपने गांव जाकर रहने लगे। लेकिन साल 1747 में राजा प्रदीप शाह को एक बार फिर से पुरिया की जरूरत पड़ी। हुआ ये कि कुमाऊं की राजनीति में दो ताकतवर समूह मेहरा और फर्तियाल काबिज हो गए थे। वो तेजी से पूरे कुमाऊं में अपना वर्चस्व स्थापित कर रहे थे। ऐसे में वहां से जयकृष्ण जोशी महाराज प्रदीप शाह के पास आए और उन्हें कुमाऊं के राजनीतिक उपद्रवों की जानकारी दी। जोशी ने प्रदीप शाह को ये सलाह दी कि वो इस मौके का फायदा उठाकर उन्हें कुमाऊं पर आक्रमण करना चाहिए और पूरे क्षेत्र को अपने राज्य में शामिल कर लेना चाहिए। पुरिया की उम्र अब तक करीब 100 साल हो चुकी थी, लेकिन महाराज प्रदीप शाह को उन पर ऐसा विश्वास था कि उन्होंने पुरिया को श्रीनगर बुलवाया और उनसे मदद मांगी। हालांकि पुरिया नैथानी कुमाऊं पर आक्रमण करने के पक्ष में नहीं थे, लेकिन महाराज प्रदीप शाह की जिद पर वो लाव लश्कर लेकर जुनियागढ़ पहुंचे। वहां उनकी मुलाकात कुमाऊं नरेश के मंत्री शिवदेव जोशी से हुई। उन्होंने भी पुरिया नैथानी से यही कहा कि ये युद्ध अधार्मिक है, इसे न लड़ा जाए तो ही सबके लिए हितकर होगा। इस बातचीत के बाद पुरिया ने एक दूत को भेजकर राजा प्रदीप शाह को जुनियागढ़ बुला लिया। लेकिन इससे पहले कि प्रदीप शाह जुनियागढ़ पहुंचते, कुमाऊं की सेना ने अचानक से आक्रमण कर दिया। तकरीबन 100 साल के हो चुके पुरिया तलवार लेकर युद्ध में उतरे तो, लेकिन उनका शरीर अब उनके हौसले और इरादों की तरह मजबूत नहीं रह गया था। वो ज़मीन पर गिर पड़े तो वहां से वीर भट्ट रुद्र सिंह ने किसी तरह उन्हें बचाया और उनकी सेना के साथ ही उन्हें सुरक्षित श्रीनगर ले आए।
इस युद्ध में गढ़वाल और कुमाऊं के बीच संधि हो गई थी। भक्त दर्शन अपनी किताब में लिखते हैं, कुछ महीनों घायल रहने के बाद जब पुरिया नैथानी ठीक हुए तो उन्होंने महाराज से अपनी अंतिम इच्छा व्यक्त की। उन्होंने कहा कि गढ़वाल कुमाऊं का युद्ध प्राय प्रतिदिन की समस्या हो गई है और सीमांत की लड़ाइयों के लिए रसद व युद्ध सामग्री पहुंचाने में विकट कठिनाइयां झेलनी पड़ती हैं। इसलिए सर्वोत्तम उपाय ये है कि पूर्वी सीमांत पर एक मजबूत किला बनाया जाए। महाराज ने प्रस्ताव स्वीकार किया और तब द्वाराहाट से 8 मील दूर रामगंगा नदी के किनारे पर एक किला बनवाया गया। 2 साल में बनकर तैयार हुए इस किले में 500 सैनिकों के लिए हर समय युद्ध सामग्री तैयार रहती थी। ये किला अगर चारों तरफ से घिर भी जाए तो वहां मौजूद सैनिक करीब 8 महीनों तक युद्ध जारी रख सकते थे। अपनी अंतिम सलाह महाराज को देने के बाद पुरिया नैथानी राजकीय सेवा से मुक्त होकर अपने पैतृक गांव नैथाना चले गए। देहरादून के टिहरी हाउस संग्रहालय में आज भी पुरिया नैथानी के जीवन से जुड़ी कुछ झलकियां देखी जा सकती है, जिनमें उनकी 450 साल पुरानी एक तलवार भी शामिल है। बारामासा का ये कार्यक्रम आपको पसंद आया तो इसे शेयर करें और thanks का बटन दबाकर हमें समर्थन करें, ताकि हम लाते रहें ऐसी ही दिलचस्प कहानियाँ। बारामासा।